Hi guys, good morning. मैं हूं भीम और आप देख रहे हैं bheema chitra YouTube channel. तो यूट्यूब चैनल में स्वागत है आप सभी का। आज आपके लिए बहुत बड़ी अपडेट है। स्पेशल रूप से ये जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला कोर्ट में चल रहा था, तो इसकी सुनवाई हुई भाई, बहुत बड़ी अपडेट आई है शिक्षा मित्रों के लिए। शिक्षा मित्रों को फिर से एक मौका दिया जाएगा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बाद भी। तो आइए कोर्ट का अपडेट देखते हैं। आप देख पा रहे हैं मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया फैसला, जानिए दस बड़ी बातें। तो दस बड़ी बातें क्या है जानने के लिए भाई वीडियो के अंत तक बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि ऐसी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो भाई आपको पता ही होगा कि सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों पर भर्ती को लेकर बड़ा फैसला सुनाया गया है। साथ में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो है फैसले को खारिज कर दिया है, जो चालीस पैंतालीस की बात चल रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को सही ठहराते हुए कहा कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में कट ऑफ साठ से पैंसठ फीसदी ही रहेगा और इससे चालीस पैंतालीस कट ऑफ की मांग कर रहे शिक्षा मित्रों को निराशा लगा भाई, झट निराशा का झटका लगा। एक चीज़ और आपको बता दें, एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है इसमें कि शिक्षक भर्ती की बात भी कही जा रही है कि अगली शिक्षक भर्ती में हम मौका देंगे शिक्षा मित्रों को, और भर्ती इसका मतलब ये है कि जल्द से जल्द आने वाली है। हम पूरी अपडेट आपको दिखाएंगे भाई, बने रहिए वीडियो के अंत तक। जितना है सब का सब अभी आपको इसमें देखने को मिल रहा है। तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में मुख्यमंत्री आदित्य योगीनाथ ने उन्नीस सितंबर को जो है इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों की एक हफ्ते में भर्ती करने का निर्देश दिया था। उसके बाद जो शेष सीट बचे थी सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों पर भर्ती का रास्ता जो है हाईकोर्ट ने साफ कर दिया है और जो निर्देश जारी किया वो साठ से पैंसठ के आधार पर भर्ती होगी भाई। भाई सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान यूपी सरकार के हलफनामे का रिकॉर्ड भी लिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि कट ऑफ की वजह से नौकरी से वंचित रह गए शिक्षा मित्रों को अगले साल मौका ज़रूर दिया जाएगा। ये देखिए साफ साफ लिखा गया है कोर्ट का निर्देश कि शिक्षा मित्रों को अगले साल भर्ती में फिर से मौका दिया जाएगा। और भी नीचे बहुत दिलचस्प बातें हैं, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। अभी आपको हम दिखा रहे हैं कि जो है शिक्षा मित्र थोड़ा सा विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। एच सी के फैसले के सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दे दी है। फिलहाल और भी आगे ट्विस्ट है, ये देखिए आपको हम दिखाने वाले हैं कि शिक्षक भर्ती की कैसे बात की गई है। आप देख पा रहे हैं सुनवाई के दौरान एएसजी ऐश्वर्य भाटिया ने कहा कि भाई हमारे पास पचास हज़ार पद खाली हैं और प्रतिवर्ष दस हज़ार शिक्षक रिटायर होते हैं, तो यानी कि हमारे पास वैकेंसियों की कमी नहीं है, हम आपको भर्ती में मौका देने के लिए तैयार हैं, लेकिन योग्यता के साथ कोई समझौता नहीं। ऐसा आपके किसने कहा? एएसजी ऐश्वर्य भाटी जी ने कहा। तो यानी कि रास्ता साफ है मेरे दोस्त, वैकेंसी आने वाली है तो तैयार हो जाइए। और सबसे बड़ी बात भाटी जी ने कहा कि राज्य में तीन लाख चौरानवे हज़ार कुल अभ्यर्थियों ने चालीस पैंतालीस पर मतलब पास किया, इतना कट ऑफ बन रहा है, जो कि कुल आंकड़े छियानवे दशमलव दो परसेंट हो जा रहे हैं। तो इस प्रकार भाई योग्यता के साथ समझौता नहीं हो सकता, मेरिट बनाने में दिक्कत होगी, इसलिए कट ऑफ को बढ़ाना ही पड़ेगा। लेकिन जो है उत्तर प्रदेश उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में मामले में दो सालों से विवाद में घिरा था और अभी तक इन भर्तियों को पूरा नहीं कराया जा सका। अब आगे क्या होता है पल पल की अपडेट आपको मिलती रहेगी। शिक्षा मित्र वालों ने फिलहाल जो है एक मोर्चा ले लिया है, एक ऐलान कर दिया है और चुनौती दे दिया है हाई कोर्ट के फैसले को। और भी बहुत सारी जो भी हैं घटनाएं आपको बताते रहेंगे। तो लंबे समय तक कोर्ट में यह मामला चल रहा था। अंत में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यूपी सरकार फैसले के सही मानते हुए प्रक्रिया तीन महीने के अंदर कराने का जो है निर्देश दिया, यानी कि तीन महीना में भर्ती भाई पूरी हो जाएगी। यानी कि आपका चल रहा है नवंबर, दिसंबर, जनवरी, यानी कि मार्च से अप्रैल के बीच आपकी भाई नई वैकेंसी तैयार होगी पचपन से साठ हज़ार मेरे दोस्त, तो तैयार हो जाइए। मेरा आप लोगों से बस यही संदेश था कि इस फैसले से साफ जाहिर होता है कि आगामी वैकेंसी आपके मार्च में जरूर आ जाएगी। तो ज़्यादा कुछ टाइम बचा नहीं है, जुड़ जाइए bheema chitra YouTube channel से और तैयारी में लग जाइए। तो फिलहाल भाई आज के लिए इतना ही, नमस्कार। हमारी अपडेट आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में अपनी राय जरूर बताइएगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, नमस्कार, जय हिंद।